बच्चों, मैं पूजा चौधरी आज की कक्षा में आप सबका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम कक्षा दस की भूगोल विषय को पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत हमने अध्याय दो प्रारंभ किया था, जिसका नाम है वन और वन्य जीव संसाधन। और आज हम इस अध्याय के अभ्यास प्रश्न करने जा रहे हैं, जो कि है भाग चार। तो शुरू करते हैं अध्याय दो का भाग चार अभ्यास प्रश्न। सबसे पहले बहुवैकल्पिक प्रश्न। पहला, इनमें से कौन सी टिप्पणी प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास का सही कारण नहीं है? तो सबसे पहला जो विकल्प है वह है कृषि प्रसार, ख पशुचारण और ईंधन लकड़ी एकत्रित करना, ग वृहत स्तरीय विकास योजनाएं, या घ तीव्र औद्योगिकरण और शहरीकरण। तो हम कहेंगे प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास का कारण इनमें से कौन सा नहीं है? तो तीव्र औद्योगिकरण और शहरीकरण वह कारण नहीं है। दूसरा, इनमें से कौन सा संरक्षण तरीका समुदायों की सीधी भागीदारी नहीं करता? तो क्या यह संयुक्त वन प्रबंधन है, या फिर ख बीज बचाओ आंदोलन है, या ग चिपको आंदोलन है, या फिर वन्य जीव पशु विहार या सेंचुरी का परिसीमन ऐसा कह रहा है। तो हम कहेंगे उत्तर के रूप में संरक्षण के लिए सीधा भागीदारी नहीं करता जन समुदायों की, वह है वन्य जीव पशु विहार या सेंचुरी का परिसीमन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित प्राणियों पौधों का उनके अस्तित्व के वर्ग से मेल करें, जिसमें है जानवर पशु और एक तरफ है उनका अस्तित्व। तो हमें जानवर पशु और उनके अस्तित्व को यहाँ पर मेल करना है, जिसमें काला हिरण, एशियाई हाथी, अंडमान जंगली सुअर, हिमालयन भूरा भालू और गुलाबी सिर वाली बतख को अस्तित्व के तरीके से मेल करना है। तो हम कहेंगे जानवर और पशु और अस्तित्व में काला हिरण जो है वह संकटग्रस्त जाति में आता है। यदि हम बात करें एशियाई हाथी की तो यह सुभेद्य जाति में आता है। इसके अलावा अंडमान जंगली सुअर स्थानिक जातियों में आता है। हिमालयन भूरा भालू जो है दुर्लभ जातियों में आता है और गुलाबी सिर वाली बतख जो है वह लुप्त जातियों में आती है। तो इस प्रकार से हमने जानवरों का उनके अस्तित्व की जातियों से मेल किया। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित का मेल करें, जिसमें हमें आरक्षित वन बताने हैं, रक्षित वन और अवर्गीकृत बताने हैं। तो हमने इन तीनों की परिभाषा ही अपने अध्याय में पढ़ी थी और वह क्या थी? तो आरक्षित वन वे क्षेत्र होते हैं या वे वन होते हैं, वन और वन्य जीव संसाधन संरक्षण की दृष्टि से सर्वाधिक मूल्यवान जो होते हैं वह कौन से होते हैं? आरक्षित वन होते हैं। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे रक्षित वन की, और अध्याय में हमने पढ़ा था कि वन भूमि जो और अधिक क्षरण या नष्ट होने से बचाई जाती है उसे रक्षित भूमि कहते हैं, रक्षित वन कहते हैं। तीसरा, अवर्गीकृत वन सरकार व्यक्तियों के निजी और समुदायों के अधीन अन्य वन और बंजर भूमि जो है वह अवर्गीकृत वनों में आती है। तो इस प्रकार से यह तीन वन क्षेत्र हो गए, आरक्षित, रक्षित और अवर्गीकृत वन। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में हमें देने हैं, तो आपको तीस शब्दों में इनके उत्तर देने हैं बच्चों। सबसे पहला है, जैव विविधता क्या है, यह मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? तो हमने अध्याय में पढ़ा था, मानव के अस्तित्व के लिए भी जैविक विविधता आवश्यक है, पारिस्थितिकी को बचाने के लिए भी जैविक विविधता आवश्यक है। तो इस प्रकार से जीवों के विभिन्न प्रजातियां जब पृथ्वी पर पाई जाएंगी तो उसे जैविक विविधता कहते हैं। वनस्पतियों की विभिन्न प्रजातियां जब पृथ्वी पर पाई जाएंगी तो यह जैव विविधता ही होगी। किसी भी प्राकृतिक प्रदेश में पाए जाने वाले जंगली पालतू जीव जंतु और पादपों की प्रजातियों की बहुलता को जैव विविधता कहते हैं। तो इस प्रकार से इसमें क्या-क्या शामिल हो गया, तो जंगली और पालतू जीव जंतु भी इसमें आते हैं और पादप या पेड़ पौधे की प्रजातियां भी इसमें आती हैं। तो यह सभी जो हैं किसको सुनिश्चित करते हैं, जैविक विविधता को सुनिश्चित करते हैं। मानव और दूसरे जीवधारी एक जटिल पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं, जिसका मनुष्य मात्र क्या है, एक हिस्सा है और अपनी सभी आवश्यकताओं के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इन्हीं जीवधारियों पर हम निर्भर भी होते हैं, क्योंकि मानव को जीवन के लिए भोजन की आवश्यकता होती है, मानव को जीवन के लिए पानी की आवश्यकता होती है और मानव को जीवन के लिए हवा अथवा वायु की आवश्यकता भी होती है। तो यह तीन आधारभूत आवश्यकताएं मानव को होती है। इन्हीं जीव जंतु और वनस्पतियों से यह आवश्यकताएं हमारी पूरी होती है। तो इस प्रकार से हमने जाना जैव विविधता क्या होती है और यह हमारे लिए क्यों आवश्यक है। अतः जैव विविधता मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण हो जाती है। बढ़ते हैं आगे दूसरे प्रश्न की तरफ। विस्तार पूर्वक बताएं कि मानव क्रियाएं किस प्रकार प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास के कारक हैं। यानी कि मानव की गतिविधियां जिम्मेदार हैं वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास के लिए। तो हमने पढ़ा था ऐसा है, मानव स्वयं अपने लाभ की प्रवृत्ति के कारण प्राणी जात और वनस्पति जात को हानियां पहुंचा रहा है। तो उत्तर, मानव ने विकास के नाम पर वनस्पति जात और प्राणी जात का दोहन किया है। हम कई ऐसे क्रियाकलाप करते हैं जिससे कि वनस्पति जात और प्राणी जात को हानि होती है, नुकसान पहुंचता है। जैसे कि हम बात कर सकते हैं कई तरीके के वन के उत्पादों का हम प्रयोग करते हैं, जैसे लकड़ी का प्रयोग करते हैं हम, पेड़ों की छाल का, पत्तों का, कंद मूल का, चारे का, ईंधन का प्रयोग करते हैं और यह सभी हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करते हैं, जिससे वनस्पति को हानि होती है और वन्य जीवन पर भी बहुत प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। मानव ने कृषि के लिए वनों को उजाड़ा है, तो कृषि करने के लिए भी हम जंगलों को साफ करते हैं, हमें भूमि की आवश्यकता होती है तो हम जंगलों का जो है या तो जनजातियों के द्वारा कई बार इन जंगलों को जला दिया जाता है और कई बार जनजातियों के अलावा जो अन्य लोग हैं वह इन जंगलों को साफ भी कर देते हैं ताकि उसे वह कृषि भूमि में बदल सके। तो मानव ने कृषि के लिए वनों को उजाड़ा भी है।
औद्योगिकरण के कारण वन क्षेत्र कम होते जा रहे हैं। बड़ी बड़ी विकास परियोजनाओं जैसे कि नदी घाटी परियोजनाओं के कारण भी वन क्षेत्र पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। जब यह सभी क्षेत्र जो हैं इन नदी घाटी परियोजनाओं के कारण जलमग्न हो जाते हैं या जल में डूब जाते हैं। खनन कार्य से भी वनस्पति का ह्रास हुआ है और खनन कार्य से पर्यावरण प्रदूषण से वनस्पति को ह्रास होता है और वहाँ पर वन्य जीव जो है वह भी प्रभावित होते हैं। दावानल यानी जंगलों में लगी आग के कारण प्राकृतिक वनस्पति नष्ट होती है। शिकार के कारण पर्यावरण प्रदूषण, विषाक्तीकरण आदि के कारण भी जंगल का क्षेत्र कम हुआ है। तो इस प्रकार से मानव की गतिविधियां इसके लिए जिम्मेदार हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 120 शब्दों में दीजिए। पहला, भारत में विभिन्न समुदायों ने किस प्रकार वनों और वन्य जीवन संरक्षण और रक्षण में योगदान दिया है, विस्तार पूर्वक बताएं। तो उत्तर है, भारत के कुछ क्षेत्रों में विभिन्न समुदायों ने सरकारी तंत्र के साथ मिलकर वन एवं वन्य जीव संरक्षण में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है, जिससे भविष्य में इसके लाभकारी प्रभाव मिलने की उम्मीद है। वन और वन्य जीव संरक्षण में इन समुदायों ने किस प्रकार अपना योगदान दिया है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे राजस्थान के अलवर जिले में पांच गांवों की। यह पांच गांव के जो लोग हैं इन्होंने 1200 हेक्टेयर भूभाग को भैरवदेव डाकव सेंचुरी घोषित कर दिया है। इसी तरीके से राजस्थान के बिश्नोई गांवों के आसपास काले हिरण, चिंकारा, नील गाय और मोरों के झुंड मिलना इस बात का प्रमाण देता है कि वहाँ इन जीवों को कितना ख्याल किया जाता है। और यदि हम सरिस्का बाघ परियोजना की बात करें तो वहाँ पर राजस्थान के लोग जो हैं खनन कार्य को बंद करवाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। कुछ समाज के लोग जो हैं कुछ विशेष पेड़ों की पूजा भी करते हैं, जैसे उत्तर भारत में हिंदू लोग तुलसी की, वटवृक्ष की, पीपल के पेड़ों की पवित्र मानकर पूजा करते हैं। वहीं शादी विवाह में आम के पेड़ों की पूजा भी की जाती है। इसी तरीके से झारखंड, उड़ीसा में कुछ आदिवासी समुदाय आम, महुआ, कदम्ब, इमली के पेड़ों की पूजा करते हैं। शादी के समय आम और इमली की पूजा की प्रथा प्रचलन में है। अतः हम कह सकते हैं कि उपरोक्त तरीकों से भारत में विभिन्न समुदाय वन और वन्य जीव सुरक्षा में अपना योगदान दे रहे हैं। प्रश्न संख्या दो, वन और वन्य जीव संरक्षण में सहयोगी रीति रिवाजों पर एक निबंध लिखिए। तो ऐसे कौन से रीति रिवाज है जिनसे कि वन और वन्य जीवों का संरक्षण हो रहा है, उनको बचाया जा रहा है। तो भारत एक परंपराओं का देश रहा है। यहाँ के लोग प्राचीन समय से ही प्रकृति से प्रेम करते हैं, प्रकृति की पूजा करते आ रहे हैं। ये रीति रिवाज इस प्रकार हैं जो वन और वन्य जीव संरक्षण में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। तो ऐसे कौन से रीति रिवाज हैं? तो भारतीय मंदिरों के आसपास हम देख सकते हैं कि बंदर, लंगूर पाए जाते हैं, जिन्हें लोग भगवान का रूप मानते हैं और भगवान का रूप मानकर उनकी पूजा की जाती है।
और उन्हें खाना भी खिलाया जाता है। इसी तरीके से हम बात कर सकते हैं राजस्थान में करणी माता का मंदिर है, वहाँ पर चूहों की पूजा की जाती है। और इसी तरह राजस्थान में बिश्नोई समुदाय भी इसी का उदाहरण है, जो इन लोगों के द्वारा काले हिरण, चिंकारा, नील गाय, मोर आदि पशु पक्षियों और वृक्षों की संरक्षण तथा पूजा की जाती है। कुछ समाज के लोग कुछ विशेष पेड़ों की पूजा करते हैं, जैसे कि छोटा नागपुर में आदिवासी समुदायों के मुंडा और संथाल जनजातियां महुआ और कदम के पेड़ों की पूजा करते हैं। और उड़ीसा और झारखंड में जनजातीय समुदाय के लोग शादी विवाह के मौके पर आम और इमली के पेड़ों की पूजा करते हैं। साथ ही साथ यदि हम हिंदू समुदायों की बात करें तो हिंदू समुदायों द्वारा तुलसी, पीपल, वटवृक्ष आदि को पवित्र मानकर पूजा की जाती है। राजस्थान में विभिन्न अवसरों पर खेजड़ी वृक्षों की पूजा भी की जाती है। उपरोक्त तरीकों से हम क्या कहेंगे कि वन और वन्य जीव संरक्षण में भारत के रीति रिवाज अपना योगदान दे रहे हैं। तो हमने इस अध्याय के अभ्यास प्रश्न इस भाग में किए हैं। मिलते हैं अगले भाग में। धन्यवाद।